अलेकुम जी, आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ अपना होम बेस्ट मेकप स्टूडियो का जो टूर है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी क्योंकि मझे इंस्टेग्राम पे, यहाँ पे, टुक टॉक पे हर जगा आप लोगों के इतना प्यार मिल रहा था, आप लोगों के इतना पसंदा आ रहा था और आप लोग कह रहे थे के स्टूरीयो का तूर दे तो चले जी, हॉम बेस्ट मेरा जो वो स्टूरीयों है, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, यहां से इस तरह से इंटर होंगे, मैंने इस तरह से कर्टैंज लगवाएं, कर्टैंज भी आप देख सकते हैं, बड़ी प्यारी क्वालिटी की हैं, बहुत अच्छे मैंने लगवाई हैं, बदब जितना अच्छा हो सकता था, एक एक चीज जितनी मैं सोच समझ के कर सकती थी, मैंने की है, मैंने जो फून की फ्लश है न वो आफ कर दी है, ठीक है, ताकि आपको अच्छी अच्छी से कराएंगे, और लाइट ओन करके भी मैं दिखाऊंगे, अभी जस्ट वैनिटी की लाइट्स ओन है, ठीक है, तो इस तरह से हमें ये दो मिरर हमारे मिलते हैं, और मिरर से अगर आप देखेंगे लगा इस तरह से ये मेरा वंटी का लूक आता है, ठीक है, ये ये देके, इस इस तरह से ये दो मिरर्स लगें और दो वैनिटीज हैं, ठीक है, कम्प्लीट मैंने उनको साथ जोड़ा हुआ है, क्योंकि इतना ही स्पेस था मेरे इस रूम में, ठीक है, इसका मैं आपको लुक दिखाऊंगी कि लाइट्स आफ करके कैसे लुक होती है, अभी मैं आप लोग अब का काम ऐसे है कि गंदगी हो घीजाती है, तो ये साथ-साथ खैर में दो लेती हूँ, औरfire कम आ जाता है, जब मुझे स्टाइलिंग किसी लंबी लड़की की हैं, बड़ी लडकी की करनी होती है, तो मैं यहीं पर स्टाइलिंग करती हूँ, यह मिरोर्स हैं, ठीक है जी और यहां पर मैंने ये बोर्ट की फिटिंग करवाई हुई है और मैंने आप लोगों के लिए स्पेशल वीडियो के लिए जो है ना नेल लगाए हैं मैंने का वही थोड़ा सा प्रेजेंटेबल दिखें ठीक है ये नेल लगाए है अच्छा मैंने और ये जी मैंने लगवाया है बोड ठीक है इसकी बहुत ज़्यादा आपको ज़रूरत होती है और ये घरवालों ने ये काम किया इसके लिए कोई इलेक्टरिशन नहीं आया ठीक है बस इसका ये इनों ने किया है ना कि ये बटन यहां से अब आन होगा अब यू करेंगे तो प्यारा साफ को नज़र आ रहा है ना ज़रारा बैटके दिखाते हूँ ये मेरी सिस्टर ने मज़े गिफ्ट किया था और थोड़ा सा देखें खराब भी होगे दिवार पर लगने की वज़ए से और ये जी मेरी सिस्टर ने मज़े गिफ्ट किया था तो ये मैंने इस कॉर इस तरह से आप लग देख सकते हैं, इस तरह से भी देख सकते हैं, और यह जी हम दूर से मैं अगर आपको दिखाओं तो यह है, मेरी रिंग लाइट, ठीक है, यहाँ पे कॉर्णर पे रखी हुए रिंग लाइट, यही पे लाइट अन कर देती हूँ, स्विच वगारा भी य नज़र नज़र आएगा मेरी वैनिटी का, ठीक है, एक एक चीज़ अभी शेयर करती हूँ, आप लोगों के, इस वाली साइट पे आज है, तो मैंने हेर के जो स्प्रेज हैं वो रखे हैं, और मेरा स्किन केर भी यही पे होता है, क्योंकि मैं यहीं से चीज़े उठा के यहां पे बसे इतनी चीज़े रखी हैं, बाकी वहां पे एक कबर्ड बना हुआ है, तो वहां पे मैंने चीज़े हूँ है, ठीक है? क्योंकि यहां पे आप सारी चीज़े आप नहीं रख सकते हैं, सेंपल के तोर पे जो जो चीज़े बहुत जादा यूज़ करनी है, वहas यहां पे रखी हुए तो यह इस तरह से कुछ नजर आता है दूर से ठीक है यहां पे मेरे हेर सीरम्स हैं और स्किन केर सीरम्स हैं और मेरे फेशल्स हैं और मेरे स्किन पॉलिश जो मेरे फेवरिट प्रोड़क्ट्स है ठीक है और ये फेशल की भी मैंने चंड चीज़ें यहां रखी हैं बाकी जादा इसकी चीज़ें जादा घपला मच जाता है इसके मैंने वहां रखी है ये मेरे कुछ लोशन वगरा पढ़े हुए और वहां पर मैंक अपर से ना वैनिटी दिखती इस तरह से मैं आप लोगों को दिखा दूँ अच्छा मैं कुछ भी ना चुपाऊंगी ने आपसे लेकिन डिटेल नहीं दे पाऊंगी इस वीडियो में तो इस तरह से यह जी दरा मेरे यूटीब पे आने वाली यह रिमिंग्टेन का पता नहीं कौन से नंबर है इस तरह से यह मेरर बहुत जल्दी गंदा हो जाता है आप लोग देख सकते हैं मतलब सुबही साफ करो तो इस वक तक इस पर मट्टी पढ़ चुकी होती है और यह जी आते ही अगर यह आपक क्योंकि अगर इस पर हम चीज जोर से भी अगर हम यह काँच की बोडल रखेंगे ना तो यह जल्दी से तूटे गा नहीं ठीक है आपको दिखाने के लिए था यह हैर एकसिसरीज ठीक है फोकस नहीं कर रहा कैमरा तो यहाँ पे हमारी हैर की चीज़ें तो यह ओपन करते ही हमारी चीज़ें यहाँ पे मेरी पिन्स हैं डबल पिन्स के मैंने बॉक्से रखें कहां से बॉक्से लिए हैं किस तरह से मैंने साइज लिया था और यह एक चीज़ बाद में आप लोगों साथ डिटेल शेयर करूँगी ठीक है जी अच्छा जी इस तरफ आ जाते हैं और य नहीं नहीं ले सकी मतलब न्यू चेयर नहीं मैं ले सकी ठीक है और बाकी मेरी हर चीज़ अलहमदोलेला माशाला से नहीं है माशाला माशाला जरूर आप लोगों ने पढ़ना है बोलना है अच्छा जी अब इन मिरर्स की तरफ आजए तो आप लोग मिरर्स का साइज देख वरी ये भी मेरे घरवानों को अला बाग खुश रखें उन्हों नहीं सेट अप करके दिया ठीक है और जिस तरह मैं चारी थी क्योंकि अगर ये मैं सारी वायर्स जो नीचे पीछे की तरफ हैं कि तब भी वैनिटी पीछे नहीं इसको थोड़ा जोड़ा से प्रेस करेंगे त मैंने एक ही यहां पे रखा कि जल्दी से यूज़ करना और ये जी मेरी चूलरी वाली जगा आ जाती है जो कि मेरी बहुत ही खुबसूरत तो आपको मता है मेरा ये होम बेस्ट मेकप स्टूडियो है तो मैंने अपने शूट के हिसाब से भी इसको डिजाइन किया और अपन पांच पांच ये एक पूरी complete मेरी vanity है ठीक है बस बेरी कारपेंटर ने एक गडबड घुटाला किया कि उसने यह जो यहां शीट में यह वाले जो कील लगाए ना इनको हाइड नहीं किया तो यह मुझे जगा जगा आप देखेंगे कील आपको नजर आएंगे लेकिन चले काले टीके का काम का रहें नजर नहीं लगे इस तरह से हमें नजर आएगा ठीक है इस तरह से देखें और यह जी हमारा आगया हमारे यह वाला हिस्सा जहांपे हमने make up रखा हुया slower मेरा मैकप स्टाट होता है और यहां से यह दो वैनिती अकट्छी होती हैं और दोने की मेरों है बीच में आप जोड़ सकते हैं ठीक है और यह इतनी चोड़ी है यहां से इतनी चोड़ी है और यहां से इतनी चोड़ी है डिटेल बाद में मैं आपको दूँगी और यहां पे जो मेरी बहुत ज्यादा यूस होने वाली शूट्स के दौरान या ब्राइडल की मेकप के दौरान जो मेरा मेकप है कुछ यहां रखा ह कुछ चीज़े मेरी कबड़ में यहां पढ़ी हुई है अच्छा है क्यूंकि सारी चीज़े आगर मैं यहां हो तो यह सारा भर जाएगा और पर स्पेस चाहिए होती है यहां पर इस्टेंड रखने के लिए शूट वगररा करने के लिए तो ये भी उपर से कुछ इस तरह नजर आता है और मिरर आप देखे हैं, मिरर की कॉलिटी मैंने बहुत अच्छी लगवाई है, जब मिरर के उपर ये लाइट्स जलती वे नजर आती है और जो फिनिशिंग आती है, अंदर से वाइट की, मिरर की बहुत ही खुबसूरत अच्छी यहां से मैं करूंगी वोईस ओवर स्टार्ट क्योंकि मैंने कोशिश की थी कि मैं साथ-साथ ही हर चीज़ बताओं लेकिन वहाँ पे जो है ना, रिकॉर्डिंग अच्छे से हुई नहीं हावास की अच्छी यह अब आपको पूरा मेरर में दिखा रही हूँ यहां पे साइट्स पे मेरे कुछ काशीज की चीज़ें इसलिए स्प्यूटी के प्रोड़क्स, चंकी ग्लिटर्स जो मेरी फेवरिट चीज़ें हैं यहां पर पढ़ी फिलाल हम रख देते हैं, साइट पे अच्छी यहां पे अब आप देख लें कि यहां पे अगर हम दराज खोलते हैं तो सबसे जो पहला दराज उसमें मैंने कुछ फाउंडेशन की जो मिक्सिंग करके सीक्रिट बेस बनाके रखते हैं यहां पर हम उपन करते हैं तो कुछ मेरे जो फेवरिट जो मेरे प्रोडक्ट हैं यह डिटेल आप कभी वैनिटी टूर मांगेंगे तो वो मैं अलग से दे दूँगी यह जो मारकर लाइनर है यह जिन्दगी असान कर देता अगर आप लोग महंधी नहीं लगाना चाते तो यह लाइनर भी यूज कर सकते हैं यह मारकर लाइनर नहीं है जो बहुत ज़दा कमार की हैं वो रखें यहापे लश ग्लू है और मेरे कुछ शॉपनर्स वगरा पढ़ें और कुछ हाईलाइटर शीड्स है और नेल ग्लू है और लश अप्लिकेशन के लिए जो ग्लू यूज होती है ग्लिटर्स के लिए जो ग्लू यूज होती है कुछ मेरे पैलिट्स ग्लिटर्स वगरा और कॉंटर पैलिट्स तरह की चीज़ है यहापे मेरे बहुत सारी जो मेरी खास लेश जो एक्दम से यूज करनी है आपे पैंसिल हर तरह की वाइट बलाक नीली पीली सारी पैंसिल हैं पढ़ी है जो अच्छी है बीबी क्रीम्स कुछ कंसीलर्स पढ़े हुई हैं यहापे मैंने खास चीज़े रखी हैं बात बहुत ज़्यादा खला रहा और बहुत ज़्यादा चीज़े नहीं चाहिए थी अच्छा जहां पर मैंने चूलरी पर गर्राय रखी है और आपको मैं दिखा रही हूँ कि साइट्स पे राड चीट लगी हूए और आपको राड नज़र आएंगे साइट पे स्टील राड जो लगे हैं जिसकी मज़र से बहुत ही स्मूधली आपका दराज ओपन हो जाता है यह बहुत नाज़क होते हैं लेकिन बहुत अच्छे से यह दराज खुलने में मदद देते हैं यह मैं आपक करके थोड़ी चीज़ें यहां पर रखे हैं जो प्यारी लगें अच्छा जी नीचे वाले इस दराज की तरफ आ जाते हैं उपर के दराज मैंने आपको दिखा दिये थे वो मेरर से भी नज़र आ रहे थे हैं यहां पर कुछ जो पैट बगारा जो स्टफिंग होती है आप पी नीचे पढ़े हैं तो यह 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 नीचे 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 कर दिती यह नील्स को बहुत इच्छा चाँ जी दूर से पीछे हो के मैं आपको दिखाऊ हो तो इस तरह जो है कंपलीट से लगवाई लेकिन उसने एक ही साथ एक ही जगह पे लगा दी और वो बाद में हमने खुद सेट करके लगाए मिरर यहां पे लगावा था तो दिवार पर मैं आपको बता रही हूं कि यहां पर दाख वारे पढ़ गए हैं खैर उसको एगनूर करें जो मैं बिल RAMSAY लगवाई हैं ना यह फूल मैंने अलग से लिए थे और यह खुड एक ही साथ ही सारे फूल लगा दिये थे और दो तरह के पूल आ एक संट पे पूल आपको मेलेगा ठीक है कि सतना का बड़ाी खुचूरत और इस तरह का पूल ना प्लिध रहने करतें तससे मैंने ली थी soph이는 लिंक मुझे भूल गय बारहल मैंने वहां से ली थी सबस् штक्त También कोशिष करूँग sliding विडियो उसे अध्याडी मौत मुझे लिये थी ओधाना में फ्रेश है और बड़े पयारे से और मैंने यह इस ऑख़ा reperू cheap सीधे तो इनको मैंने खुद सेटिंग की है और ये बहुत प्यारा से ये मैंने राड का ये लिया था कि आप खुद भी बनवा सकते हैं ले सकते हैं तो इस तरह से मैंने राड का ये लिया था ठीक है और ये बहुत ही प्यारा लगता है यह wash हो जाता है, साफ हो जाता है गीले पानी से, और यहाँ पे मेरा एक पानी के वोतल नीचे पड़ी हुई है और यहाँ पे ही मेरा stand पड़ा हुई जो मेरा बहुत use हो रहा है जब से मैंने YouTube स्टार्ट किया तो यह मेरा इस तरह से complete look इस corner के आती है और यह जी चेयर अच्छा जी, यह मैंने ली थी चेयर और चेयर यह इस तरह से जो ए, घूमने वाली चेयर इस तरह से और आप हेयर स्टाइलिंग के लिए, क्लास के लिए पीछे टेक भी बहुत अच्छी है और इस तरह से इस जिप लगी है, मतलब ये खुल भी जाता है, ठीक है, कबी मैंने खुला नहीं है लेकिन एक बात है, ब्लैक्ट चेयर बहुत जल्दी गंदी होते हैं, तो ये ब्लैक है, और यो रखी है और ये थीज़ भी, ब्लैक है चेयर का हुआ है इसके अंदर मैं आपको दिखा देते हूं कि कितना सब मैसी है ज्यादा नहीं दिखाऊंगे तो यहां पे मेरी पी आर इस तरह की काफी चीज़ें एक्स्ट्रा पड़ी है रिंग लाइट वगरा है और यहां पे भी मेरा ना थोड़ा से खोल के दिखाऊंगी यहां मेरा सारा सेलोन का ही मेरा स्टफ वगरा पड़ा हुआ है ठाउन को एक्स्ट्रा चीज़ें अंदर भी बीच में झार दो तूरा गे यह तेरा थेंख दूर दूधे नहीं कशिआ एब तो यह सब नहीं कापेते है बहुत आरी प्लाइट अधर प्लाइटंन पाली यहां थे अच्छे मैंने फ्लश लाइट जो है ओफ कर दी है क्योंकि वो अजीब सा कलर आ रहा था ठीक है तो ये ब्राउन कलर के हैं सोफे भी ब्राउन कलर की है और मेरा जो दर्वाजा है उसका कलर डोर का कलर भी ब्राउन है तो ये देखें इस तरह ये बहुत प्यारी मिरर से लोका आती है ठीक है तो चेर जो है वो मैंने ब्लाक कलर की रखवाई है ठीक है आप लोग देख सकते हैं और कबर और सोफे और डोर ये तीनों चीज़े सेम मैच है क्योंकि देखें एक ही थीम में पूरे पूरे रूम को वाइट नहीं रख सकती थी ब्लाक नहीं तो अच्छा नहीं लग रहा था ये मुझे डाग ब्राउम ने सोफो के साथ नहीं मिला तो ये मुझे अच्छा लगा रेड कलर का ये हमने जी लिए हैं सोफे और कर्टन्स आप लोग देख सकते हैं मेरे बहुत खुबसूरत कर्टन्स हैं अच्छा जी ये जी कंप्लीट लोग कर्टन्स की और आप लोग कर्टन्स की लोग कितनी खुबसूरत है ठीक है ये है जी कंप्लीट कर्टन्स की लोग ठीक है ये camera तो यह देख सकते हैं कितना मज़े का stuff है तो मैंने आम से साधे से curtains नहीं लगवाया और curtains जो है वो peach color के हैं इन flowers के साथ match करते हैं light peach and light peach और pink mix है ठीक है तो यह मैंने इस तरह light color के रखवाएं कि यहाँ पे जब मेरी bride खड़ी होती है पाटी में बहुत अच्छा शूट हो जाता है देख सकते हैं आप लोग मेरा कमप्लीट मेकप स्टूडियो अमायरा चावीद मेकप स्टूडियो इसका नाम है ठीक है और इस तरह से ये कमप्लीट लोग नजर आता है मैंने दो वैनिडीज को अकठ्छा कर गी एक चेका पर रखा है जब आप इसको सेपरेट करेंगे तो ये सेपरेट भी हो जाएगी और कल को इंशाला जब आप सब की दौाओं से मेरा स्टूडियो बढ़ा होगा मैं इसको बढ़ा करूंगी मज़ीद आप इसको अलगल भी रख सकते हैं मज़ीद और भी बनवा सकते हैं इसको बढ़ा होगी और ये मैंने आपको कम्प्लीट जो अपना रूम टोर है दे दिया है मैंने कोई मेकप बगारा कुछ भी अप्लाय नहीं किया हूँ और मैंने बस हिजाब कर लिया था और मैंने कर जल्दी से आप लोगों साथ वीडियो शेयर करूं और ये हैं जी मेरे कर्टन्स और ये मैं बैट गया हूँ कोई रिंग लाइट वगारा मैंने की जस्ट वो लाइट्स अन है जो वैनेटी की लाइट्स है और आपको वीडियो कैसी लगी है लोगों ने ज़रूर बताना है अगर आप लोग चाहते हैं मैं सामने आके आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूं और आप लोग या कहते हैं व्लॉग शेयर करूं लेकिन जब करती हूँ तो आप लोग बिलकुल व्यूज नहीं देते तो प्लीज वियोज दिया करें तभी मैं आप लोगों के सामने आके वीडियोज बना सकूँगी और इहमत आएगी मिरूए और ना मुझे ना बड़े ही अजीब लगता है बहुत शरम आती है मुझे ठीक है और आप लोग मेरे आई मेक अप को मेरे वीडियोज को इतना पसंद करते हैं जो लोग करते हैं उनका बशक्रिया खुश रहे हैं और इस वीडियो को जज़ादा-च्छादा आपने शेयर करना है सब के साथ और बहुत सारा प्यार देना मेरे इस वीडियो को मुझे दीजे जाज़र अलाहफे